क्वेश्चन है Uttarakhand Board के पेपर में, एक कार्बनिक यौगिक ए अणुसूत्र C three H six O जो टॉलन परीक्षण नहीं देता है, अपचयन करने पर यौगिक बी यानी C three S eight O बनाता है। बी एच बी आर से अभिक्रिया करके ब्रोमाइड सी बनाता है। सी अल्कोहलिक केवच के साथ अभिक्रिया करके एल्कीन डी बनाता है। ए बी सी डी की पहचान कीजिए। तो अब हम बात कर लेते हैं ए की। अगर हम इसका पहले एक रफ इसको बना लेते हैं, जिस जो ए है हमारा, यानी जो ए है, इसका मैं हल यहाँ से करने जा रहा हूँ। जो ए है उसका अणुसूत्र है हमारे पास सी थ्री एच सिक्स ओ, ठीक है। अब C three H six O है, ये जो है टॉलन परीक्षण नहीं देता। सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि टॉलन परीक्षण जो है ये नहीं देता। तो टॉलन परीक्षण नहीं देने पर ये कीटोन हो सकता है, ठीक है, ठीक है ना। मैं यहाँ पर एक आइडिया, हम जस्ट बिल्कुल एक उस तरीके से आइडिया लगा रहे हैं कि C three S six O होने पर ये एक कीटोन हो सकता है, क्योंकि टॉलन परीक्षण जो है वो कीटोन नहीं देते, एल्डिहाइड टॉलन परीक्षण देते हैं। तो एक बात तो ये आ गई मुझे। अब मैं लास्ट में चले जाता हूँ, यहाँ ये कीटोन है, लास्ट में जो ये क्या कह रहा है कि जो डी बन रहा है, यानी डी, डी पर हमें बिल्कुल स्पष्ट हो रहा है कि सी थ्री एच सिक्स ये एक एल्कीन है, ठीक है, सी थ्री एच सिक्स एक एल्कीन है, वहां पर लिखा भी है, और ये C N H two N के फॉर्मूले में फिट भी होता है क्योंकि तीन दूना छः है, ठीक है, तो ये एल्कीन है। अब ये एल्कीन है, इसकी संरचना यदि हम बनाएं, इस एल्कीन की यदि मैं संरचना बनाऊं, इसकी जो संरचना है, संरचना अगर हम यहाँ से बनाएं तो मुझे क्या करना है, तीन कार्बन चाहिए, एक कार्बन, दो कार्बन, तीन कार्बन। अब एल्कीन है तो एल्कीन है तो कार्बन कार्बन के बीच में तीन कार्बन हो गए, कार्बन कार्बन के बीच में कैसा बंध होगा, डबल बॉन्ड होगा। अब मुझे हाइड्रोजन रखने हैं इसमें, इसमें तीन हाइड्रोजन आ जाएंगे, इसमें दो हाइड्रोजन आ जाएंगे और इसमें एक हाइड्रोजन आ जाएगा। यानी ये क्या बन गया, एक प्रोपीन बन गया। यानी डी मैंने खोज लिया यहाँ पे कि प्रोपीन हो गया। सिंपल से यहाँ जो दे रखा है alkene D C three S six A, तो डी तो मेरा पता चल गया। अब इस डी से ही मुझे जो है आगे उन चीज़ों को समझना है। तो आइए चलते हैं, सबसे पहले हम डी पर ही बात करते हैं कि डी क्या है हमारे। मैं इसको फिर से ए बी सी डी के हिसाब से हम इसको लिख लेते हैं। हम यहाँ लिख लेते हैं आपका ए और इसको ले लेते हैं बी, फिर ये हमारा सी, ये हमारा डी। अब ये जो डी है, डी तो हमें मालूम चल गया, डी का फॉर्मूला है आपके पास C H three single bond C H double bond C H two, ठीक है। अब सी से बना है, यानी सी से कैसे बना है, यहाँ पर हमने ए एल सी के एच की अभिक्रिया कराई है, A L C K O H की अभिक्रिया कराई है। अब ए एल यहाँ पर ये जो है, ये जो एल्कीन है यानी जो डी है हमारा, ये, ये जो है दो चीज़ें पॉसिबल यहाँ से नज़र आती हैं। एक, एक पॉसिबल क्या नज़र आता है कि किससे बना होगा, ये जो है अल्कोहलिक केओएच के साथ हम अभिक्रिया करा रहे हैं किसी ब्रोमाइड की। एक्चुअली ये क्या है, ब्रोमाइड है, क्वेश्चन में ही लिखा है कि सी क्या है, एक ब्रोमाइड है। तो ब्रोमाइड है तो हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, ब्रोमाइड कैसा होगा, यानी ये ब्रोमाइड हो सकता है C S three C H, इस तरह का ब्रोमाइड भी हो सकता है, और ये सी एच थ्री इस तरह का ब्रोमाइड हो सकता है, या फिर ये कैसा ब्रोमाइड हो सकता है, या फिर ये ऐसा ब्रोमाइड हो सकता है C S three C H two C H two B R, इस तरह का ब्रोमाइड हो सकता है, ये इस तरह का ब्रोमाइड हो सकता है भाई। या तो ये ऐसा ब्रोमाइड हो C S three C H two C H two B R वाला ब्रोमाइड हो, या फिर ये कैसा हो, ये दोनों ही यदि मैं अल्कोहलिक के के साथ इनकी अभिक्रिया कराऊंगा तो हमें ये मिलेगा, ये मिलेगा। तो हम इन दोनों में से अभी डिसाइड करेंगे कौन सा होगा। अब हम आ जाते हैं बी पे। अब जब ये होगा बी आर जो होगा, ये कहाँ से मिलेगा हमको, यानी इसका तो हमको इन्होंने क्या दे रखा है, इसका अणुसूत्र भी दे रखा है। इसका अणुसूत्र है बी वाले का C three H eight O, C three H eight O, यानी इसमें ऑक्सीजन एक है, तो ऑक्सीजन एक होने की वजह से या तो एल्डिहाइड हो सकता है, या फिर ये कीटोन हो सकता है, या अल्कोहल हो सकता है। तो एल्डिहाइड और कीटोन तो नहीं हो सकता, यहाँ पर ये क्या है, एक अल्कोहल है, ये क्या है, एक अल्कोहल है। तो अब ये अल्कोहल भी दो तरह के अल्कोहल हो सकते हैं, इसमें इसके भी दो रूप हो सकते हैं, ध्यान से देखिएगा, ये भी इसके भी दो रूप हो सकते हैं। एक रूप इसका क्या हो सकता है, एक रूप इसका ऐसा हो सकता है C S three C H O H C S three, एक रूप तो इसका ऐसा हो सकता है, और दूसरा रूप इसका कैसा हो सकता है, दूसरा रूप इसका हो सकता है C S three C H two और C H two O H, दो कार्बन है, तीन कार्बन है, सी एच थ्री, हाँ ये ऐसा हो सकता है, एक रूप इसका इस तरह से हो सकता है, इस टाइप का हो सकता है, C S three C H two C H two O H, इस टाइप का रूप हो सकता है, और एक रूप आपका ये हो सकता है। अब इन दोनों की यदि हम अभिक्रिया किसके साथ कराएं, यहाँ पर अभिक्रिया कराई गई थी किसके साथ, एच बी आर के साथ। यदि हम इन की एच बी आर के साथ अभिक्रिया कराएं तो ये, ये वाला आपको, ये इसकी कराएंगे तो ये मिलेगा, इसकी कराएंगे तो ये मिलेगा। अब बात आती है ए पे। अब यदि मैं इसको ए मानूं तो जो हमारा ये किससे बनेगा, किसके अपचयन से बनेगा, ये इस तरह से अपचयन से बन सकता है C S three C double bond O C S three. यदि इसका अपचयन किया जाए तो ये बनेगा, और इसके लिए इसका अपचयन करेंगे C S three C H two C double bond O H, क्योंकि इन दोनों के फॉर्मूले क्या है, इसका फॉर्मूला क्या है, ए है आपका C three H six O, तो ये हो गया तीन तीन छः है ना, और ऑक्सीजन एक हो गया। कार्बन इसमें तीन दो पाँच और एक छः, एक ऑक्सीजन हो गया। तो ये हो गया आपके पास। अब ये कि एल्डिहाइड है, ये क्या है, एक एल्डिहाइड है, और एल्डिहाइड टॉलन परीक्षण देते हैं, है ना। तो वहाँ पर हमारे पास उसमें क्या है, जो हमको दिया गया है उसमें दिया गया है कि टॉलन परीक्षण नहीं देता। तो जो टॉलन परीक्षण नहीं देने वाला कौन है, कीटोन है, यानी ए हमारा जो है कीटोन है। ए क्या है, कीटोन है। बी हमारा, अब जब ये है तो बी, ये ये जो कीटोन है हमारा, इस, इसके जरिए हमारा इसका ये मिलेगा, इसके जरिए ये मिलेगा और इसके जरिए ये मिलेगा। इस तरीके से हम इसको एक प्रॉपर उसमें रख लेते हैं। अब जो हमारा इसमें ए होगा, ए हो जाएगा हमारा क्या, C S three C double bond O C S three, ये हमारा हो गया ए। इसको दूसरे पेन से लिख लेते हैं, रेड पेन से। ये हो गया हमारा ए, इसका फॉर्मूला था C three S six O, ठीक हो गया। इसके बाद हम लेते हैं आगे, इसका कराया गया अपचयन। अपचयन में इसने टू एच यहाँ से लिया, अपचयन किया गया इसका, जिसके साथ भी कराया गया अपचयन। यहाँ पे सी एस थ्री ये बन जाएगा हमारे पास सी एच ओ एच और सिंगल बॉन्ड बन जाएगा सी एस थ्री। ये हमारा क्या है, ये हमारा बी हो गया, ये हमारा बी हो गया, इसका फॉर्मूला हो गया C three H eight O, ये था ये C three H eight O हो गया, ये हमारा बी हो गया। अब हमने इसकी अभिक्रिया किसके साथ करानी है, इसकी अभिक्रिया हमें हमें जो है एच बी आर के साथ करानी है। इसकी अभिक्रिया हमने किसके साथ कराई, एच बी आर के साथ अभिक्रिया कराई। जब एच बी आर के साथ अभिक्रिया कराई तो क्या बना, C H three single bond C H और इसकी जगह पर आ जाएगा बी आर और यहाँ बन जाएगा सी एच थ्री और यहाँ से क्या निकला, minus H two O, H two O निकल गया यहाँ से, है ना। बी आर यहाँ जुड़ गया, ये बन गया हमारा ब्रोमाइड बना। और ये ब्रोमाइड जो है ये क्या था, ये था हमारे पास सी, ठीक है। अब इस ब्रोमाइड का हमें किसके साथ रिएक्शन कराना है, अल्कोहलिक KOH के साथ। इस ब्रोमाइड का हमें अल्कोहलिक KOH के साथ अभिक्रिया कराना है, यानी A L C K O H, alcoholic K O H के साथ हमने इसका अभिक्रिया कराया। तो यहाँ पर विलोपन अभिक्रिया हुई, विलोपन अभिक्रिया हुई तो यहाँ से क्या हुआ, यानी बी, यहाँ से बी आर और यहाँ से एच निकला, तो माइनस एच बी आर यहाँ से निकल जाएगा, यहाँ से माइनस एच बी आर निकलेगा, एच यहाँ से निकला, बी आर यहाँ से निकला, तो हमारे पास क्या बचा, हमारे पास बचा सी एच टू, यहाँ पे डबल बॉन्ड आ जाएगा सी एच और सिंगल बॉन्ड आ जाएगा सी एच थ्री, और ये जो हमारा बना ये बना डी, और ये हमारा डी बना, इसका नाम हो गया आपका प्रोपीन। इसका क्या नाम हुआ, प्रोपीन नाम हो गया, है ना। अब इनके आईयूपीएसी नाम भी हम लिख सकते हैं, है ना। इस वाले का आईयूपीएसी नाम हो गया, ये नहीं एक दो तीन, तीन के लिए हमारे पास आया प्रोपेन, और सी ओ के लिए हमारे पास आता है ओन, तो आ जाएगा प्रोपेन टू ओन। तो ये तो हो गया प्रोपेन टू ओन। अब चेन करने पर ये हमारे पास यहाँ पे अल्कोहल बन रहा है, ये वाला, ये अल्कोहल बना बी। इसमें क्या हुआ कि एक दो तीन, तो इसमें क्या हो जाएगा प्रोपेन, तीन के लिए प्रोपेन हो गया, प्रोपेन सिंगल बॉन्ड है, और propane two ol, propane two ol, इसका आईयूपीएसी नेम हो गया बी वाले का। सी वाले का क्या नाम हो गया, सी वाले का आईयूपीएसी नाम हो जाएगा, इसका आईयूपीएसी नाम हो जाएगा क्या, इसमें एक दो तीन, यानी क्या हो जाएगा तीन, यानी टू ब्रोमो, इसका हो जाएगा two bromo, two bromo propane, two bromo propane हो गया। और इसका क्या नाम हो जाएगा प्रोपीन, इसका आईयूपीएसी नेम क्या हो जाएगा प्रोपीन हो जाएगा। इस तरीके से ये क्वेश्चन आपका सॉल्व हो गया।